नमस्कार साथियों, welcome to Apni University. दोस्तों, अब विद्यार्थियों के धीरे धीरे काफ़ी मैसेज आते हैं, काफ़ी कॉल आते हैं कि सर अब सरकार जो है स्थायी हो चुकी है, सरकार का मंत्रिमंडल जो है गठित हो चुका है, अब भर्तियां कब आएगी, हम काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे हैं। लास्ट में जाते जाते ये था कि आचार संहिता लगने से पहले जो लास्ट की सरकार थी, पूर्ववर्ती सरकार थी, वो भर्तियाँ निकालेगी और विशेष उम्मीद जो थी वो स्कूल व्याख्याता से थी और स्कूल व्याख्याता के बारे में काफ़ी क्यूरियस स्टूडेंट की आती है। तो उस रिगार्डिंग एक छोटा सा मैंने ये सेशन लेने का प्रयास किया है। तो हम टू टू द पॉइंट कुछ मुद्दों पर, कुछ इश्यूज़ पर बात करेंगे। ये देखेंगे कि विद्यार्थी जो मुझे लगता है या जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो कॉल्स आते हैं, जो इंक्वायरीज आती है, जो मैसेज आते हैं, उससे मुझे लगता है कि विद्यार्थी जो जो एक ऐसा पोर्शन है, मतलब एक ऐसा वे है जो विद्यार्थी खुद के हाथ में नहीं है, उस पर ज़्यादा वो चिंता करता है कि वैकेंसी कब आएगी, वैकेंसी कब आएगी, और बहुत सारी चीज़ें उसके साथ में चल रही होती है। दूसरा, उसके हाथ में जो है, जो उसके हाथ में नहीं है उसके ऊपर ज़्यादा सोचते हैं, जो उसके हाथ में है उसके बारे में वो कम सोचते हैं। हमारे हाथ में क्या है, हमारा प्रयास क्या है, चूंकि सीधा सा है, नई सरकार बनते ही नई सरकार ने कह दिया था कि हमारी सौ दिवस की कार्य योजना है और सौ दिवस की कार्य योजना में एक वो एक पेपर भी वायरल हुआ था, आप सबको पता है सरकार की तरफ से कि तीस दिवस के अंदर सरकार ने सूचना भी मांगी कि कहाँ कहाँ खाली पद हैं। तो वो सरकार अपना काम कर रही है और ये निश्चित है वैकेंसी आएगी, 2024 में आएगी, वैकेंसी आएगी। अब ये लग रहा है कि लोकसभा चुनाव होते ही आएगी, या हो सकता है लोकसभा चुनाव से पहले, हमें तो आ, समय मतलब नहीं लग रहा है उससे पहले आए, लोकसभा चुनाव के बाद में आएगी, लेकिन वो जो काम है वो सरकार का है, वो चल रहा है, ये है तय आएगी, क्योंकि वो आचार संहिता लगने से पहले आनी चाहिए थी, वो अब आएगी। तो दूसरी तरफ जो हमारा काम क्या है, हमारे क्या प्रयास होने चाहिए, आगामी भर्तियों को लेकर हमारा क्या रणनीति होनी चाहिए, उसके ऊपर हम क्या कर रहे हैं, ये सबसे बड़ा सवाल होना चाहिए, ना कि आगामी भर्तियां कब आएगी क्या आएगी। हम अपने से सवाल करें, हम अपने से पूछें कि मैं क्या कर रहा हूँ, मेरा टारगेट क्या है, मैं कितनी मेहनत कर रहा हूँ और किस वे में मेहनत कर रहा हूँ, कौन सा कंटेंट पढ़ रहा हूँ, कैसी रणनीति के साथ मैं आगे बढ़ रहा हूँ, क्या नोट्स पढ़ रहा हूँ, क्या क्लास देख रहा हूँ, या जो भी आपका पर्पज है, जो आगे गोल है कि बस मुझे इस 2024 में, इस 2025 में, अगले दो साल में जो मेरा करियर सेट करना है, उसके प्रति मेरा माइंड सेट कैसा है, मेरी मनोवृत्ति कैसी है, मैं उसके ऊपर क्या वर्क कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। ये सबसे बड़ा आत्मचिंतन का मुद्दा है, आत्मविश्लेषण का मुद्दा है, हमें ये करना चाहिए। जनरली होता क्या है, विद्यार्थी वेट करते हैं कि अब भर्ती आएगी तब तैयारी करेंगे। तो हमेशा हमने मारवाड़ी में सुना है कि जो प्यास लगने पर कुआं खोदता है तो वो कुआं खोदते खोदते मर जाता है, उसकी प्यास नहीं बुझती है, राइट। इसलिए, और ये भी हमने देखा है, पढ़ा है, इतिहास में पढ़ा है कि वह राजा जिसने आक्रमण होने के बाद अपने हथियार उठाए, वह राजा जिसने आक्रमण होने के बाद अपने हथियारों को पैना किया, वो राजा हमेशा संघर्ष में, संघर्ष के मैदान में, लड़ाई में हमेशा हारा ही है। इसलिए हमें उन बातों से सीखना चाहिए। छोटी छोटी बातें होती है, लेकिन हमें इससे सीखना चाहिए।
आपको ये लग रहा है कि वैकेंसी आएगी बाद में तैयारी करेंगे, एग्जाम डेट आएगी बाद में देखेंगे, तब सारी चीज़ें करेंगे। उससे पहले सबसे ज़रूरी है कि वर्तमान में आप क्या कर रहे हैं, किस रणनीति के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं, आपके क्या प्रयास है, क्या आप एक दिन में कितने घंटे पढ़ रहे हैं, उस टारगेट के अकॉर्डिंग जो आने वाला है, जो तय है आएगा, लेकिन वर्तमान में आप कितना तैयार कर रहे हैं, मतलब कितने अपने हथियारों को धार दे रहे हैं, कितना जो आपकी संकल्प की शक्ति है वो कितनी मजबूत है जिस मैदान में आप उतरने वाले हैं, और मानसिक रूप से क्या उस मैदान में आप उतर रहे हैं या नहीं उतर रहे हैं, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, देखो सीधी सी बात है, अभी सरकार का ये आया था कि तीस दिवस के अंदर जो है सूचना मांगी है, ठीक है, तो ये सारा कार्य चलता रहेगा। आपको अपने लेवल पर जो है कुआँ खोदना है, अपने लेवल पर अपने हथियार तैयार करने हैं, ठीक है, मांझी बनना है, योगी बनना है, तपस्वी बनना है, बहुत सारी डिस्ट्रैक्शन की चीज़ें चल रही होती है, ठीक है, हर जगह डिस्ट्रैक्शन है। मोबाइल खोलो डिस्ट्रैक्शन है, लाइब्रेरी में जाओ डिस्ट्रैक्शन है, कोचिंग में जाओ वहाँ डिस्ट्रैक्शन है, ऑनलाइन पढ़ो तो भी डिस्ट्रैक्शन है, यूट्यूब खोलो तो भी डिस्ट्रैक्शन है, बहुत सारी चीज़ें से डिस्ट्रैक्शन ही डिस्ट्रैक्शन है, बहुत सारे भटकाव हैं, ठीक है। इस भटकाव में सबसे बड़ी चीज़ है कि अपने आप का प्रबंधन कैसे करते हैं, अपने आप का मैनेजमेंट कैसे करते हैं, और किस मैनेजमेंट के साथ आप इस भटकाव में, चूंकि इस मोबाइल से आप दूर नहीं रह सकते, क्लास से आप दूर नहीं रह सकते, लाइब्रेरी से आप दूर नहीं रह सकते, यार दोस्ती से आप दूर नहीं रह सकते, लेकिन सबसे ज़रूरी है कि आप इस पूरे माहौल में अपने आप को कैसे विवेक, अपनी विवेकशीलता के साथ अपने आप को कैसा प्रबंधन करते हैं, कैसा मैनेजमेंट करते हैं, और किस वे में आप अपने टारगेट के अकॉर्डिंग आगे बढ़ते हैं, ये आपका विवेक ही आपको जीत दिलाएगा। ये आपका चिंतन, आपका आत्ममंथन, यही आपको जीत दिलाएगा। ये करने का समय है, क्योंकि अभी शुरुआत हुई है, जनवरी का महीना चल रहा है और 2024 की शुरुआत हुई है, अभी हमें एक डेढ़ साल दो साल लंबा संघर्ष करना है, राइट। तो ये चीज़ें चल रही है, ये आ जाएगी। इसमें जो सबसे पहले लगता है जो लास्ट में आनी चाहिए थी वो स्कूल व्याख्याता 1st grade की वैकेंसी आएगी, ठीक है। उसके बाद में हो सकता है कि सेकंड ग्रेड की देखने को मिले और बाद में ये थर्ड ग्रेड की वैकेंसी भी आने के चांसेस है। मतलब ये सारा सिस्टम जो हमेशा चल रहा होता है, सिनेरियो वही चलना है, प्रोसेस वही चलनी है। साथ में जो अदर एग्जाम है जो सीईटी के अंडर में लाए गए थे, तो सीईटी पूरा आप ठंडे बस्ते में चला गया है। हो सकता है कि इसके जो सीईटी यूजी पीजी वाला था तो इसके साथ में भी हमें कुछ चीज़ें देखने को मिले, मतलब सीईटी यूजी पीजी नहीं, मतलब सीईटी ट्वेल्थ लेवल और ग्रेजुएशन लेवल, इसके साथ में भी कुछ हमें परिवर्तन देखने को जरूर मिलेगा। जो बाकी जैसे बहुत सारी जो R S M S S B board भर्तियाँ करवाता है, उन सारी भर्तियों में भी कुछ हमें बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। अब मेरा जो प्रयास है वो क्या होना चाहिए उसके ऊपर मैं बात करने के लिए आपके साथ आया हूँ। आपका क्या प्रयास होना चाहिए? मुझे लगता है कि वैकेंसी आएगी उससे पहले आपको इन मुद्दों पर काम करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आपको ये देखना चाहिए कि क्या मैंने अपना जो टारगेट है, उसका सिलेबस, उसका जो पाठ्यक्रम है, उसको कम से कम चार बार पांच बार देखा है या नहीं देखा है। देखा है तो किस वे में देखा है, उस पूरे पाठ्यक्रम का मैंने सरलीकरण किया है या नहीं किया है, ठीक ठीक है, उस पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग मैंने कंटेंट, राइट कंटेंट, मटेरियल अच्छा देखा है या नहीं देखा है, ठीक है। साथ में अगर स्कूल व्याख्याता की तैयारी कर रहे हैं, अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ये जो पाठ्यक्रम है इसमें एनसीईआरटी से कितनी चीज़ें कवर हो रही है वो मैंने देखी है या नहीं देखी है, ये सबसे अधिक मैटर करता है। ये ही आपको करना है, इसके ऊपर काम करना है, ठीक है। पाठ्यक्रम का देखना है, सरलीकरण करना है, उसका विश्लेषण करना है, एनालिसिस करना है और क्या चीज़ें बेहतर हो सकती है, कैसे इसमें आप आगे बढ़ सकते हैं, कौन सा कंटेंट अच्छा है, कौन से नोट्स आपको सेल्फ लेवल पर बनाने हैं, एनसीईआरटी आपने कितनी बार पढ़ी है, एनसीईआरटी से क्या आपने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं, कितने बनाए हैं, उसको कितनी बार रिवीजन किया है, इन चीज़ों पर आपको फोकस करने की आवश्यकता है। साथ में अगर जो पुराने विद्यार्थी हैं या आपको अगर नई रणनीति में आप उतर रहे हैं, स्कूल व्याख्याता या कोई भी आप जिस भी भर्ती का एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं, उससे पहले उसका पीवाईक्यूज आपने देखा है या नहीं देखा है। मतलब मैदान में उतर रहे हो लेकिन आपको ये पता नहीं है कि मैदान में आपसे किससे लड़ना है, ठीक है। मतलब जो भर्ती है, जो वैकेंसी है, उसका सिलेबस क्या है और पिछली उस एग्जाम की जो भर्तियां हुई है, चाहे स्कूल व्याख्याता हो कि लास्ट टाइम में तीन चार पाँच बार जो भर्तियां हुई है उनके पीवाईक्यूज का क्या करना है, आपको विश्लेषण करना है, वो आप कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये सबसे बड़ा आत्मचिंतन का विषय है। आपको पता तो चले ना आपका लेवल क्या है, आप अभी कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। आपको सेल्फ स्टडी की आवश्यकता है, आपको कोचिंग की आवश्यकता है, आपको कंटेंट मटेरियल की आवश्यकता है, किसकी आवश्यकता है, अपने आप का विश्लेषण करना है, एनालिसिस करना है। तो ये एनालिसिस विश्लेषण आप करेंगे कि पीवाईक्यूज के आधार पर कि पहले की जो भर्तियों के क्वेश्चंस है उनको अच्छे से आप करो, एक बार देखो उसका, उनका विश्लेषण करो, उनका सरलीकरण करो। साथ में जो अगर आपको लगता है कि पुराने विद्यार्थी हैं जिन्होंने पहले पेपर दे रखा है, उनका लेवल ठीक है, तो आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो साथ में आप कितना टेस्ट दे रहे हैं, कितना अभ्यास कर रहे हैं, कितना टेस्ट दे रहे हैं, ठीक है, ये भी बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। तो इन चीज़ों पे आपको फोकस करना है, ठीक है। टेस्ट दे रहे हैं तो कहाँ पर कमी है, ठीक है, उस कमी को कैसे आप क्रॉस चेक करते हैं, उस कमी को कैसे सॉर्ट आउट करते हैं, उस कमी पे कैसे काम करते हैं, ये सबसे ज़रूरी है। ये आपके प्रयास होने चाहिए। साथ में अगर पीवाईक्यूज देख रहे हैं तो आपको ये लगना चाहिए कि मेरा कौन सा पोर्शन वीक है, अपनी कमजोरियों पर काम करना है, ठीक है। कमी जो है, जो आपकी कमजोरियां हैं उस पर आप कितना काम करते हैं, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वर्तमान समय के। ये आपके प्रयास होने चाहिए। भर्तियाँ आएगी, वैकेंसीज आएगी, आपको अपने आप के लेवल पर अपने आप को कैसे धार देना है, ये चीज़ें आपको बहुत ज़रूरी है। और साथ में ये भी देखना है कि आपकी जो कमजोरी है उसको कैसे सॉर्ट आउट करके मैं मैक्सिमम नंबर खींच सकता हूँ। या जो अभी जैसे है ना, मैंने कहा ना लास्ट में होता क्या है कि बहुत सारे विद्यार्थी होते हैं, सर पिछली बार भी दिया था एक नंबर से रह गया, इस बार भी दिया है पाँच नंबर से रह गया, दो नंबर से रह गया। वो इसलिए रह जाते हैं कि कमियों पर काम नहीं करते हैं, ठीक है। अभी आपने देखा होगा कि स्कूल व्याख्याता भूगोल में थर्ड रैंक जो नरेंद्र चौधरी आए थे, उनका मैंने अभी इंटरव्यू किया था।
नरेंद्र जो है पिछली बार असिस्टेंट प्रोफेसर वैकेंसी में केवल दो नंबर से रह गए थे, तो दो नंबर की कीमत पूछी है उन्होंने, उन्होंने उनका दो नंबर की कीमत उनको समझ में आई, उन्होंने इतनी मेहनत की कि 1st grade में वो ऑल राजस्थान थर्ड रैंक लेकर आए, तीसरी न, तीसरी रैंक लेकर आए, क्योंकि उनको पता चल गया कि दो, दो नंबर की कीमत कितनी है। दो नंबर में असिस्टेंट प्रोफेसर में बाहर हो गए थे। तो आपको भी ये करना है कि लास्ट में ये मलाल नहीं रहे, ये रिग्रेट नहीं रहे कि यार थोड़ी सी और मेहनत कर लेता, थोड़ी सी मोबाइल से दूरी बना लेता, थोड़ी दोस्तों से दूरी बना लेता, थोड़ा सा योगी तपस्वी थोड़ा और बना बन जाता, थोड़ा आत्मसंयम और रख लेता, तो क्या पता दो नंबर से मैं बाहर नहीं होता। बहुत सारे विद्यार्थियों के जब अभी स्कूल व्याख्याता का रिजल्ट आया था, बहुत सारे विद्यार्थियों से बात होती है, आज भी रोज़ कॉल करते हैं कि सर ये कमी रह गई थी, अब मैं कैसे करूं। तो आपको आत्मविश्लेषण करना है, चिंतन करना है, ठीक है। और सबसे बड़ा जो गुरु है ना, हमारी अंतरात्मा होती है। अंतरात्मा कह देती है बेटे आपने जो है अपना हंड्रेड परसेंट अपनी ईमानदारी से नहीं दिया है, कुछ ना कुछ कमी है, तो वापस अंदर झांकने की आवश्यकता है, ठीक है। वो सबसे बड़ा गुरु है, वो अंदर से ही आपको बोल देगा कि यहाँ काम कर, यहाँ वर्क कर, यहाँ मेहनत कर, ठीक है, मत भटक, मत इधर उधर जो है अपना जो एनर्जी है, ऊर्जा है, उसको वेस्ट कर, राइट। तो पूरी अपनी ऊर्जा को, ताकत को इन सारी चीज़ों में लगा देना है जो आपको बहुत अधिक आगे ले जाएगी। बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा कि कितने लोगों से आप दूर हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है, चाहे टेस्ट दो, पी वाई क्यूज प्रैक्टिस करो, उसकी जो राइट कंटेंट पढ़ो, स्मार्ट स्टडी करो, बहुत ज़्यादा मेहनत करो। जितनी मेहनत करनी है, मतलब है ना, मांझी बन जाओ, मतलब जितनी अप-, अपनी पूरी ऊर्जा है, ताकत है, उस पूरी ताकत को एक साथ झोंक दो कि किसी भी हालत में मुझे अपना जो गोल्स है वो 2024-25 में प्राप्त करना है, ठीक है। इस टाइप का अंदर से एक दृढ़ इच्छा शक्ति आपके अंदर होनी चाहिए। विशेषकर जो भूगोल के विद्यार्थी हैं उनका मेरे पास, अ, सर्वाधिक, अ, मेरे से बात होती है, तो उनकी जो मार्मिकता है मैं समझता हूँ, उनसे जो बात होती है तब पता चलता है। तो यहाँ पे अभी भूगोल के विद्यार्थी जो है उनको क्या करना चाहिए, विशेषकर मेरा ये मानना है, अगर भूगोल के विद्यार्थी हो चाहे अन्य विद्यार्थी भी हो, ये सामान्य सभी विद्यार्थियों के लिए बात है जिन्होंने सहायक आचार्य परीक्षा अभी दी है, तो मुझे लगता है कि जिनके 20 से कम नंबर बन रहे हैं, ठीक है, जो सहायक आचार्य पेपर थर्ड हुआ है, ठीक है, यहाँ पर उनके जो मार्क्स अगर, अ, पेपर थर्ड में 20 से कम आ रहे हैं तो उनका रुझान थोड़ा एग्जाम के प्रति कम हो गया, मतलब सब्जेक्ट वो अच्छे से तैयार नहीं कर रहे हैं। मेरा ये मानना है कि आप स्कूल व्याख्याता की पहले से तैयारी कर चुके हैं, अभी एपी का दिया थोड़े नंबर कम बन रहे हैं, तो आपको 100% एपी की ही तैयारी करनी चाहिए। मतलब आपकी तैयारी इसलिए एपी की तैयारी करनी चाहिए, अभी स्कूल व्याख्याता की वैकेंसी है नहीं, लोकसभा चुनाव से पहले वैकेंसी आएगी नहीं, तो आप क्या करोगे, आपको कोचिंग करनी नहीं है क्योंकि कोचिंग करके आप बैठ चुके हैं, एग्जाम भी अच्छे से तैयारी करके दे चुके हैं। तो आप क्या करोगे, केवल इसकी तैयारी करोगे तो आपकी तैयारी बहुत ढीली डाली होगी क्योंकि आपको टारगेट नहीं दिख रहा है। इसका सीधा टारगेट है कि 18 मई को ज्योग्राफी का असिस्टेंट प्रोफेसर का पेपर है, तो इसके अकॉर्डिंग मुझे तैयारी करनी है, इसके अकॉर्डिंग टेस्ट सीरीज देनी है, तो आपको टारगेटेड तैयारी हो जाएगी। यहाँ पे ढीली ढाली तैयारी होगी, आउटपुट उसका नहीं आएगा, एफिशिएंसी नहीं आएगी, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि 18 मई को पेपर है, टारगेट सामने है, अपनी ताकत लगानी है, क्योंकि सब्जेक्ट ही है, केवल सब्जेक्ट को ही तैयार करना है, तो ये स्कूल व्याख्याता की तैयारी तो इसमें आसानी से हो रही है आपकी, कोई दिक्कत नहीं है, हंड्रेड परसेंट शानदार तैयारी हो रही है। दिक्कत कहाँ है, वो विद्यार्थी जो नए हैं, जो फ्रेशर हैं, ठीक है। यहाँ पे दो तरीके के विद्यार्थी हैं, जो एक तो नए हैं, ठीक है, एकदम फ्रेशर हैं, जो एक जो है पुराने हैं, ठीक है, पूर्व भर्ती वाले विद्यार्थी हैं जिन्होंने स्कूल व्याख्याता दिया है। तो मेरे ये मानना है कि स्कूल व्याख्याता दिया है, तैयारी करके दिया है, थोड़ा सा भी कॉन्फिडेंस है तो आपको एपी की तैयारी करनी चाहिए। अगर ये नहीं कर रहे हैं तो पूर्व भर्ती वाले विद्यार्थी क्या करें, आप आप टेस्ट दीजिए, टेस्ट दीजिए, पीवाईक्यू सॉल्यूशन कीजिए, वापस लग जाइए। इस बार नरेंद्र की तरह ये सोच लो कि मुझे टॉप टेन में आना है, ठीक है। ये दृढ़ इच्छा शक्ति आपके अंदर होनी चाहिए, नहीं तो ढीली ढाली तैयारी करोगे, ठीक है वैकेंसी नहीं है, आएंगे देखेंगे, इधर उधर टाइम पे उधर उधर टाइम पास हो जाएगा, समय कब व्यतीत हो जाएगा पता ही नहीं चलेगा। ये जो नए वाले विद्यार्थी हैं ना, इनसे आपसे ज़्यादा ऊर्जा है, ये आपसे ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं, ये आपसे आगे निकलते हुए कुछ देरी पता ही नहीं चलेगा। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी, अरे यार ये तो कल परसों मेरे साथ था, ये तो बड़ा मेरा दो साल मेरा जूनियर था, ये अच्छी रैंक लेकर निकल गया, मैं यहीं बैठा हूँ। ये बहुत सारे विद्यार्थियों के साथ होता है, बहुत सारे हज़ारों एग्जाम्पल देखता हूँ, सुनता हूँ, तो ऐसा महसूस होता है कि यार खुद पे ऊपर फोकस नहीं किया था, ज़्यादा ध्यान दूसरे लोगों पर था। तो आपको जो नए विद्यार्थी हैं वो क्या कर सकते हैं कि आपको अगर क्लास ज्वाइन करनी है वो जल्दी कर लीजिए, अगर आपको जो है सेल्फ स्टडी करनी है, ठीक है, किस प्रकार करनी है उसके ऊपर आप आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपको अपने शॉर्ट नोट्स बनाने हैं वो तैयार कर लीजिए, जो भी करना है शुरू कर दीजिए, ठीक है। नए विद्यार्थी जो भी शुरू करना है कर दीजिए। और नए विद्यार्थियों के लिए मैंने कहा ना, सबसे पहले यही है कि आपकी जो रणभूमि है, जो आपका पाठ्यक्रम है, उसको अच्छे से कीजिए। आप जो आपका पाठ्यक्रम है, जो सिलेबस है, उसका सरलीकरण कीजिए अपने लेवल पर, अपनी थॉट प्रोसेस से। कैसे करेंगे, साथ में पीवाईक्यूज़ को देखते हुए कि कैसे वैकेंसी आई है, पहले की क्या सीन रहा है, साथ में पीवाईक्यूज़ को देखते हुए करना है, राइट। बाकी जो है पूर्व भर्ती वाले आप तो ज्ञाता हैं, आपको तो केवल कमियों पर काम करना है। इन नए वाले लोगों से आप बहुत आगे हैं, ऐसा कहीं नहीं हो जाए कि नए वाले आपसे आगे निकल जाएं। तो इतनी मेहनत करनी है, अपने आप को बनाए रखना है, ठीक है। नया पुराना मुझे लगता नहीं है, होता कोई नहीं है, ना नया ना पुराना होता है, केवल वही जीतता है जो निरंतर रहता है। कहते हैं ना, आलस का आंचल छोड़ निरंतरता की नींव पर अब लिखनी एक कहानी है। तो आलस का आंचल छोड़ना है, निरंतरता की नींव रखनी है, जितना निरंतर रहेंगे उतना ही आप आगे बढ़ पाएंगे, राइट। तो ये चीज़ें करनी है। बाकी जो विद्यार्थी हैं वो एपी की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। मेहनत करनी है, टारगेटेड तैयारी करनी है, पीवाईक्यूज सब्जेक्ट में पूरा अपने आप को ऐसे मतलब है ना रमा देना है, पूरा एकदम सब्जेक्ट में अपने आप को डुबो देना है कि मेरी ज़िंदगी मेरा सब्जेक्ट है अगले दो साल तक, तो आपको सफलता मिलेगी, कोई रोकने वाला नहीं होगा, कोई रोकने वाला नहीं होगा, गारंटी है। पीजी के साथ, एमए के साथ आप कर सकते हो। अगर मान लो स्कूल व्याख्याता की तैयारी कर रहे हो, एपी का नहीं कर भी, नहीं भी कर रहे हो या एपी का कर भी रहे हो, तो एक सामने आपका शानदार एक ऑप्शन और भी रहता है, वो है नेट जेआरएफ।
ठीक है, साथ में एकेडमिक आप चलाना चाहते हैं, पीजी आपका हो गया है, तो नेट जेआरएफ। जेआरएफ दुनिया का सबसे आसान एग्जाम है। नेट आसान एग्जाम है इसलिए है क्योंकि नेट नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, हर छः महीने से होता है, दो तीन महीने ढंग से तैयारी करेंगे, सब्जेक्ट थोड़ा ठीक कर लेंगे, पेपर वन ठीक कर लेंगे, जेआरएफ हो जाएगा, नेट हो जाएगा। जेआरएफ होगी तो पीएचडी में एडमिशन मिल जाएगा, घर बैठे स्कॉलरशिप मिलेगी, आराम से एकदम शांत चित्त मन के साथ बिना झिझक के एकदम आत्मनिर्भर भाव से आप तैयारी कर पाओगे। किसकी आगे स्कूल व्याख्याता हो चाहे इधर सहायक आचार्य भर्ती हो, नेक्स्ट की तैयारी कर पाओगे। तो ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। विद्यार्थी इसके ऊपर काम करना नहीं चाहते हैं, मेहनत करना नहीं चाहते हैं, आराम से कर सकते हो, करना चाहिए। नेट का फॉर्म अभी जून वाला है, टारगेट ले सकते हो उसका, ठीक है, साथ में कर सकते हो स्कूल व्याख्याता। तो आपके सामने ऑप्शन ही ऑप्शन है। आप काम नहीं करना चाहते हैं या उसके ऊपर उतरना नहीं चाहते, उतरिए, क्योंकि सब्जेक्ट ही तो है, चाहे स्कूल व्याख्याता हो, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर हो, चाहे नेट हो, तीनों में सब्जेक्ट ही है। उतर जाओ, डूब जाओ, जरूर आपको जो है मतलब जो है ऑटोमेटिक भगवान आपको ऊपर खींच लेगा कि आजा बेटा बाहर, तू ही है मेहनती, तू ही संघर्ष करने वाला है, तू ही डिजर्व करता है, तेरे को कोई रोकने वाला नहीं है, जा तेरे सामने ये मंजिल पड़ी है। ऊपर वाला भी बोलेगा, आपकी आत्मा बोलेगी, है ना। जब हम हंड्रेड परसेंट से मेहनत करते हैं ना, इतना कॉन्फिडेंस आता है, इतना कॉन्फिडेंस आता है, अंदर से हम इतने मजबूत होते हैं कि यार मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, मेरी तरफ से कोई कमी नहीं है। अगर ये आपकी अंतरात्मा बोल देगी, उस दिन आपको कोई रोकने वाला नहीं। हो सकता है कि साल भर थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन आपकी जीत पक्की है, आप जीतेंगे, हंड्रेड परसेंट जीतेंगे, मैं लिख के दे सकता हूँ, गारंटी है। लेकिन अंदर से वो भाव आने चाहिए कि यार आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, अंदर से वो भावुकता आपकी बोलनी चाहिए, वो बोलेगी तभी आप जीतेंगे, नहीं तो कुछ नहीं है। नहीं तो ये लगेगा कि यार थोड़ा सा मैंने वहाँ कर दिया टाइम वेस्ट, थोड़ा सा मैंने वहाँ कर दिया, इसलिए मैं नहीं कर पाया। अगर ये होगा तो कुछ नहीं होगा। हमेशा आधी अधूरी, हमेशा ज़िंदगी में अभ्यर्थी बने रहोगे, हमेशा भीड़ का हिस्सा बने रहोगे। बस भीड़ से दूर होना है तो भीड़ से कुछ अलग कार्य भी करने पड़ेंगे, राइट। ये सारी चीज़ें हैं, ये आपको करनी है। बाकी जो हमारा प्रयास है वो तो हम कर ही रहे हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर में जी जान लगा लगा रखी है और भी लगा रहे हैं। जो भी सपोर्ट आपको चाहिए वो हम सारे साथ में हैं। बस अपने आप को आपको आत्मविश्लेषण करना है, चिंतन करना है। आगामी क्या होगा, भर्तियाँ कब आएगी, वो सब भविष्य के गर्त में है। अभी आप क्या कर रहे हैं, आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, आप किसी सीनियर से सिलेक्ट होने, जो सीनियर जो सिलेक्ट हुआ उससे बात करके करिएगा, वो आपको बताएगा कि यार आप अभी यहाँ पर हो, आप ये ये चीज़ें कर लीजिए। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है, राइट। तो मुझे ये, मेरा ये मानना है कि अगर मैदान में उतरना है तो संकल्प की शक्ति को मजबूत करना ही होगा। अगर ये नहीं करेंगे तो कुछ नहीं होगा। आप ये मान लीजिए कि अब मुझे मैदान में उतरना है, अब मुझे एक पूरी ताकत के साथ, पूरी एनर्जी के साथ एक ही वे में आगे बढ़ना है। ये एक संकल्प की शक्ति आपके माइंड में होनी चाहिए, तब आप जीत पाएंगे। और जो भूगोल के विद्यार्थी हैं, अभी असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं या स्कूल व्याख्याता की तैयारी करने का सोच रहे हैं, ज्योग्राफी विद Suraj sir. यहाँ पर आप जो है ये टेलीग्राम चैनल है, इस पर आप जुड़ सकते हैं। इस पर मेरा कंटेंट और क्लास के बारे में जो भी शेड्यूल कुछ अपडेट वगैरह ज्योग्राफी के आते हैं, कंटेंट आते हैं, निरंतर मैं यहाँ पर शेयर करता रहता हूँ। जो भी डिटेल वगैरह अपना होता है कोर्सेज के बारे में वो सारी जानकारी। दूसरा, आप Apni University ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, वहाँ पर सारी चीज़ें और जानकारी हम कर रहे हैं प्रयास। अभी जो स्कूल व्याख्याता टारगेट कर रहे हैं, जिनको लगता है कि चालीस परसेंट मार्क्स लाना जो है बड़ा कठिन है, टफ है, तो वो तपस्वी बैच हमने स्टार्ट किया। अभी तपस्या करनी है अगले एक डेढ़ साल कि किसी भी हालत में इसमें हम टॉप 120 प्लस मार्क्स लेकर आएंगे, क्योंकि हम छोटा सोचते ही नहीं कभी, हम बड़ा ही सोचते हैं। तो ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। अभी अभी नया बैच स्टार्ट हुआ है। इसके अलावा भूगोल के विद्यार्थी काफ़ी डिमांड आ रही है कि सर ऑफलाइन आप कब से स्टार्ट कर रहे हैं, ऑफलाइन कब से स्टार्ट कर रहे हैं। जल्द ही आपको ऑफलाइन मिलेगा। ऑनलाइन अभी हमने एवरेस्ट बैच भूगोल का स्टार्ट कर दिया स्कूल व्याख्याता। इसकी पूरी जानकारी आप कॉन्टैक्ट नंबर पर अभी बात कर सकते हैं। तीन से चार बजे मैं फ्री रहता हूँ, तीन से चार बजे के बीच भी कॉल कर सकते हैं। और इसके अलावा ऐप पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जो तैयारी कर रहे हैं उन विद्यार्थियों से भी आप बात कर सकते हैं। और जो नेट जेआरएफ का टारगेट कर रहे हैं उनका अपना गुरुकुल बैच स्टार्ट हो चुका है। गुरुकुल बैच जून के लिए है और जीरो से जेआरएफ का अपना सपना है। तीन बार जेआरएफ अगर आप, मैं एमए के साथ में कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हैं। बस वे पता होना चाहिए, कंटेंट पता होना चाहिए कि पढ़ना क्या है, बस मेहनत करनी पड़ेगी, आराम से अच्छे से आप कर सकते हैं। और जो ज्योग्राफी के एपी की तैयारी कर रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, जो स्टडी क्लास ज्वाइन कर रखी है उन सबके तो फ्री, मतलब वो तो ज्वाइन जुड़े हुए हैं अभ्यास टेस्ट सीरीज से। जो एपी की तैयारी कर रहे हैं भूगोल से, वो अभ्यास टेस्ट सीरीज हमने ऑफलाइन स्टार्ट कर दी है। जयपुर, जोधपुर और सीकर तीन सेंटर पर अपन प्रयास कर रहे हैं चलाने का, और बाकी ऑनलाइन भी आप ले सकते हैं। और इसकी बहुत अधिक डिमांड आ रही थी ऑफलाइन बैच की। स्कूल व्याख्याता का सर ऑफलाइन बैच कब आ रहा है, तो जयपुर में हम फरवरी फर्स्ट वीक में प्रयास कर रहे हैं स्टार्ट करने का, तो जल्द ही आपको ऑफलाइन बैच जयपुर में अपना दिखाई देगा, राइट। तो आप सभी का बहुत आभार। दोस्तों लास्ट में यही कहूँगा कि जो ज़िंदगी में सबसे बड़ा दुख होता है ना, वो मलाल होता है, रिग्रेट होता है, पश्चाताप होता है। ये पुराणों में भी कहा गया, महाभारत में भी हम सुनते हैं कि पश्चाताप दुनिया का सबसे बड़ी सज़ा है। तो पश्चाताप आपको एक रत्ती भर भी नहीं होना चाहिए कि यार मलाल नहीं हो कि यार थोड़ा सा मैं अगर संघर्ष करता, थोड़ी सी मेहनत करता तो मेरा सिलेक्शन हो जाता। इतनी मेहनत करो, अपनी तरफ से कोई कमी नहीं। देखो सफलता असफलता वो समय के जो है समय हमें दिखाएगा कि हमें कब मिलेगी, क्या मिलेगी, कितनी मिलेगी, वो ऊपर वाले के हाथ में है। प्रयास जिंदा रहने चाहिए, प्रयास हमारे हाथ में है, मेहनत जिंदा रहनी चाहिए, मेहनत हमारे हाथ में है। अपनी तरफ से कोई कमी नहीं होनी चाहिए। अपनी लापरवाही, अपनी जो डिस्ट्रैक्शंस हैं उससे दूर होकर अपना पूरा होल डेडिकेशन, पूरी तपस्या, पूरा त्याग, पूरा अपना जो है ना एक एकांत तपस्या होते, उस तपस्या में आप लग जाइए। मेरी गारंटी है, लिख के दे सकता हूँ, मेरा अनुभव, मेरी जो आसपास के इतने सारे कॉम्पिटिटर है, पिछले दस बारह साल से कंपटीशन की दुनिया में हूँ, जितने लोगों को देखा है जिन्होंने जो तपस्वी बने हैं, योगी बने हैं अपने टारगेट के अकॉर्डिंग, उनको ज़रूर भगवान ने उससे दुगुना दिया है, है ना, उससे दुगुना दिया है। और आपको भी मिलेगा, बस अपने मेहनत पर विश्वास करना पड़ेगा और बार बार ये अंतरात्मा आपकी बोलनी चाहिए कि आपने जो है अपना हंड्रेड परसेंट अपने आप के साथ ईमानदारी से दिया है। तो इसी बात पर मैं अपने सेशन को समाप्त करूंगा और लगे रहिए, बाकी अच्छा होगा, शुभ होगा, ऐसी शुभकामनाएं हैं, मंगल कामनाएं हैं। Thank you. और ये डाउनलोड ऐप आप कर सकते हैं, यहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। Thank you.